हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? गुड आफ्टरनून। कैसे हैं, कैसे हैं, जल्दी से बताएं। बहुत बढ़िया, सब लोग तैयार हैं? तो जैसा कि आपको पता है, सुबह बहुत ही तगड़ी और जबरदस्त क्लास चल रही थी, लेकिन अचानक हुआ क्या, अचानक हो गई बीच में नेटवर्क कमजोर। आप सबको पता था सुबह में मोबाइल के ही डाटा से हुआ था, वाईफाई की सारी सुविधाएं सब सेट हो गई, सही हो गई। प्रॉब्लम था कुछ जिसके वजह से क्लास बीच में डिस्कनेक्ट हुआ था, लेकिन आपसे मैंने प्रॉमिस किया था कि क्वेश्चन तो मैं करवाऊंगा, तो मैं क्वेश्चन करवाने के लिए आ गया हूं। और जो भी बच्चे आज तैयारी में लगे हैं, चाहे वो बिहार एसएससी वाले हैं, बिहार एसएससी वाले, बीएसएससी या SSC GD वाले हैं, या bpsc TEACHER वाले हैं, तो bpsc 2.0, ये अगर इन तीनों एग्जाम की आप तैयारी फिलहाल अभी कर रहे हैं तो आपके लिए सबसे बेहतरीन क्लास है। क्यों? क्योंकि भैया एक ही क्लास में हम पूरे चैप्टर का सारा कॉन्सेप्ट दे देते हैं। तो अभी जानबूझ के आप यूट्यूब पर जो गरीब विद्यार्थी, गरीब विद्यार्थी कहने का मतलब वैसा विद्यार्थी जकरा पास पैसा न है, दिल तो है ये है, तो खाली पैसे से गरीब नहीं होता है, मेरा बस यही कहना है। आप दिल से अमीर हैं तो आप अमीर हैं, आपके अंदर थोड़ी भी अगर जुनून है कुछ करने की, पढ़ने की, तो भाई आपके लिए हम फ्री क्लास यूट्यूब पर लेके आए हैं। ऑफलाइन क्लास हमारी सभी शाम में दो बजे से ही चलती है, तो सारे बैचेस शाम में, ऑफलाइन सुबह नहीं रखा। मैं आप लोगों के साथ जुड़कर और आपके लिए जो विद्यार्थी गांव में या कहीं भी रहते हैं, दूर दराज, खेत खलिहान, काम धंधा सब कर रहा है, लेकिन पढ़ाई भी करने वाला है, वैसा विद्यार्थी अच्छे से तैयारी कर सकता है। और यकीन मानिए 20 से 25 दिन आप क्लास कीजिए, इतने में आप अपनी जिंदगी को बदल दोगे। हाँ, अब चलो सबसे पहली बात, अब कॉल नहीं आएगा, अब तो वाईफाई से जुड़ गया, अब कॉल आएगा भी तो कोई दिक्कत नहीं है, अब क्लास चलेगी ही चलेगी। तो मैंने सुबह आपको बता दिया था, आपको याद है ना मैंने क्या बता दिया था? मैंने दो तीन चीजें बता दी थी। अभी जैसे ही सारे बच्चे जुड़ते हैं तो मैं क्वेश्चन करवाऊंगा। अब सबसे पहले मैं एक बात बता दूं, सुबह मैंने क्या क्या बताया था कि एक बात तो आपको याद ही रखना है कि दूरी बराबर क्या होता है, चाल गुना समय होता है। ये किसी को भी पता है, कमजोर से कमजोर विद्यार्थी जानता है। दूसरा बात आपको सीधा एक डाटा ये याद रखना है कि मीटर प्रति सेकेंड में जब चाल होता है और किलोमीटर प्रति घंटा में चाल होता है, तो ये तो याद है। किस किस को याद है भाई, जल्दी हाथ खड़ा करो।
ये पांच का पांच, पांच दूना दस, पांच तीन पंद्रह, पांच चौके बीस, पचे पच्चीस, पांच छह के तीस। सुबह जो क्लास ली उसमें बता दिया है, जो प्लेलिस्ट में आपको है। तो पांच के पहाड़ा इसमें अठारह के अठारह, अठारह दूना छत्तीस, अठारह तीन चौवन, अठारह चौके बहत्तर, अठारह पचे नब्बे, अठारह छह के एक सौ आठ। मतलब ये पांच मीटर प्रति सेकेंड अठारह किलोमीटर प्रति घंटा के बराबर होता है। ये चीजें मैंने सुबह बता दिया था, हैं? चलिए अब बताइए, 10 मीटर प्रति सेकंड 36 किलोमीटर प्रति घंटा, 15 मीटर प्रति सेकंड चौवन किलोमीटर प्रति घंटा के बराबर होता है। सब लोगों को यह बात पता है ना? जल्दी से हाथ खड़ा करो, बताओ जल्दी, ये सब बात याद है? अब चलो आपको एक बात और याद रखने के लिए मैंने कहा था, पांच बटा अठारह और अठारह बटा पांच में कौन बड़ा है? जल्दी से बताओ तो, अठारह बटा पांच और पांच बटा अठारह में कौन बड़ा है? सुबह पढ़ा, मुझे लगता है भूल गया होगा। चलो जल्दी बताओ बड़ा कौन है? पक्का अठारह बटा पांच बड़ा है ना? तो कभी भी मीटर प्रति सेकेंड में चाल पता रहे और किलोमीटर प्रति घंटा में ले जाना है तो बड़का यूनिट में जाना है तो बड़का से गुना। ये छोटा यूनिट है, ये बड़ा यूनिट है, ये छोटा यूनिट है, ये बड़ा यूनिट है जी। मीटर प्रति सेकेंड छोटा यूनिट, किलोमीटर से मीटर छोटा होता है और घंटा से छोटा सेकेंड होता है, तो ये बड़का यूनिट है, ये छोटका यूनिट है। अगर मान लो ये 15 मीटर प्रति सेकेंड किलोमीटर प्रति घंटा में कितना, तो अठारह बटा पांच से पांच तीन पंद्रह, अठारह तिहाई चौवन किलोमीटर प्रति घंटा हुआ। ये बात तो सबको याद है। चाल को ऐसे ही चेंज करते हैं, चाल को ऐसे चेंज करते हैं कि बड़ा कौन छोटा कौन चेंज हो गया, ये सबको पता है। अब सुनो, आपको एक बात और बताए थे, जब दो गो ट्रेन का चर्चा होगा और पार करने की बात होगी तो पार करने में लगा समय, पार करने में लगा समय आपको क्या लिखना है, लगा समय, पार करने में लगा समय जब भी होगा तो D1 plus D2 distance है ये, दोनों के लंबाई का योग, और नीचे में लिखना होता है दोनों के चाल का संबंध। तो नीचा में चाल का संबंध जब लिखोगे, सुनो, चाल का संबंध लिखते टाइम बस एक बात ध्यान रखना होता है, ये सुबह बताया था, याद है या भूल गए? चाल का संबंध नीचे लिखते हैं कैसे, अगर समान दिशा है तो V1 minus V two, चाल होता है वेलोसिटी यानी वेग, समान दिशा में, एक ही दिशा में दोनों है, समान दिशा में चाल घटा के और विपरीत दिशा में, भैया विपरीत दिशा में चाल हमेशा जुड़ जाता है, यानी V1 plus V two. तो ऊपर में लंबाई का योग हमेशा होगा, ऊपर में दोनों गाड़ी के लंबाई का योग हमेशा होगा, लेकिन चाल को लिखते टाइम देखना है कि अगर दोनों एक ही दिशा में जा रही है तो चाल घटेगा और अपोजिट डायरेक्शन में है तो चाल जुड़ेगा। सोचिए एक ट्रेन उधर से आ रही है एकदम दनदनाती हुई, एक ट्रेन इधर से जा रही है दनदनाती हुई, तो पार जब करना होगा तो जल्दी से पार हो जाएगा, कहे कि दोनों चल रहा है अपोजिट डायरेक्शन में, तो जल्दी पार हो जाएगा, चाल बढ़ गया, यानी विपरीत दिशा में चाल जोड़ देना है और एक ही दिशा में जाएगी तो चाल घटा देना है, लेकिन लंबाई कभी नहीं घटेगा, लंबाई हमेशा जुटेगा।
अब सुनो, एक बात और बता दिया था मैंने कि कभी भी कोई ब्रिज को, सॉरी, कोई पुल, पोल को पार करेगा ट्रेन तो उस समय सिर्फ़ अपनी लंबाई को पार करता है। मतलब सोचो कि ये जो ट्रेन है, कोई पोल को पार करे, पोल पोल और क्या बताया था? पोल बताया था, मैन बताया था जी, ट्री बताया था बताया था कि नहीं बताया था? बोलो जल्दी से, जो सुबह क्लास किया है वो तो बोलो। अब देखो तो यहाँ से बताया था कि अगर पोल को पार करती तो सीन कुछ ऐसा होता है, यानी ट्रेन यहाँ से पार करना शुरू किया होगा और ट्रेन यहाँ तक गई होगी, तब इस पोल को पार किया। इसका मतलब अगर ट्रेन है 200 मीटर लंबी, इसका मतलब कि उसको चलना भी पड़ेगा 200 मीटर, तभी ये पोल को पार कर पाएगी, यानी बिजली के खंभा को पार कर पाएगी। यही बात है ना? लेकिन जब कोई प्लेटफॉर्म को ट्रेन पार करती है, गौर करना, मैं एक चीज़ और बता रहा हूँ, जब कोई प्लेटफॉर्म को, सुरंग को, इसको जब पार करती है प्लेटफॉर्म को, तो ट्रेन मान लो कि ऐसे जब कभी रही होगी, ऐसे पार करना शुरू किया, ऐसे पार करना शुरू किया, यानी प्लेटफॉर्म के सामने से पार करना शुरू करेगा। और मुझे बताओ जरा, कोई बताओ कि अगर ट्रेन यहाँ तक पहुँच गई तो क्या क्या यह पार कर गई, क्या यह प्लेटफॉर्म को पार कर गई? आप कहोगे सर नहीं पार की। चलो चलो, अभी तक पार नहीं की है। क्यों नहीं पार की है सर? पिछला डब्बा बचा हुआ है। पिछला डब्बा जैसे ही निकलेगा, इस प्लेटफॉर्म के सामने से जैसे ही छोड़ देगा, पिछला डब्बा प्लेटफॉर्म के आखिरी सिरे को जब छोड़ देगा उसी समय पार हो जाएगा। मतलब ट्रेन यहाँ से लेकर यहाँ तक चलेगी तभी जाकर प्लेटफॉर्म को पार करेगी। इसका सीधा मतलब हुआ कि प्लेटफॉर्म को पार करते समय ट्रेन को अपनी लंबाई के साथ साथ उस वस्तु के लंबाई के योग को पार करना होता है। अगर मान लीजिए कि यह प्लेटफॉर्म 300 मीटर लंबी है और ट्रेन 200 मीटर लंबी है, इसका मतलब प्लेटफॉर्म को पार करते समय 500 मीटर की दूरी चलना पड़ेगा, 500 मीटर की दूरी चलना पड़ेगा तब जाके पार होगी। ये बात बता दिया था कि नहीं बता दिया था? बता दिया था। तो अब चलो, आपको अब आने हैं सवाल पर, और सवाल पर आएँगे और सीधे सवाल पर लेके चलेंगे, आप सवाल को बना पाओगे। एक बात और याद रखना, अगर मान लो इधर का चाल 20 है, उधर से कोई आ रहा है 16 के चाल से, एक इधर से एक उधर से, 20 और 16, और ये किलोमीटर प्रति घंटा में अपोजिट डायरेक्शन में चाल हमेशा जुड़ता है, ये मैंने बोल दिया, अपोजिट डायरेक्शन में हमेशा जुड़ता है। तो 20 और 16 कितना हुआ? 36, और 36 किलोमीटर प्रति घंटा को क्या बोल सकते हैं जल्दी बताओ। 36 का जो पहाड़ा होता है 18 में होता है, 18 में कितने बार पढ़ने से 36 होगा? जल्दी जल्दी बताइए। विक्रम, खुशबू, लवली, शर्मा, प्रवीण, जल्दी से।
एप्लीकेशन में नंबर चेंज करना है कि दूसरा को क्लास देने के चक्कर में है तू? है? जल्दी बताओ। 36 किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकेंड में कितना कहेंगे? बिल्कुल 10 मीटर प्रति सेकेंड कहेंगे। 18 दूना 36 तो 5 दूना 10 मीटर प्रति सेकेंड। अब आ जाए सवाल पे हम, बोलो सीधे सवाल पे आ जाए, सब लोग तैयार हो? लाइक नहीं किए हो, एक बार लाइक करो। आठ सौ बिरासी है, आठ सौ बिरासी पार कराओ जी, तभी हम करेंगे। तो 18 को दो बार पढ़ने से होता है 36, 5 को दो बार पढ़ देंगे तो 10 मीटर प्रति सेकेंड हो जाएगा, सीधी बात। अब चलो सीधे हम आते हैं सवाल के तरफ। चूंकि सवाल मुझे कराना था थ्योरी, तो मैंने पिछले क्लास में ही पढ़ा दिया था, सुबह में पढ़ा दिया था। आज शाम में भी बहुत खतरनाक रीजनिंग का क्लास लेके आने वाला हूं, 50 प्रश्न करवाऊंगा, सीधे डिट्टो एग्जाम में जैसे पूछे जाते वैसे सवाल होगा, ठीक है। तो पहला सवाल हमारा क्या कहता है, पहला सवाल क्या कहता है देखो, कहता है 160 मीटर और 140 मीटर लंबी दो रेलगाड़ियों समांतर रेल पथ पर विपरीत दिशा में क्रमशः सतहत्तर सतहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा और सड़सठ किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से चल रही है। एक दूसरे को पार करने में कितना समय लेगी? जब भी एक दूसरे को पार करवाना है, एक दूसरे को पार करवाना है तो क्या करना होगा जी? पार करने में लगा समय, पार करने में लगा समय यानी टाइम पूछा है, तो ऊपर लंबाई का संबंध होगा और नीचे में स्पीड का संबंध होगा। ऊपर में लंबाई यानी डिस्टेंस का संबंध, नीचे स्पीड का संबंध। तो ऊपर लंबाई कितना कितना है, 160 है, 140, 40 16 30 यानी 300 मीटर हो गया। ये 300 मीटर लंबाई हो गया। लंबाई हमेशा जोड़ के, और देखो दोनों जो है विपरीत दिशा में है कि समान दिशा में है? कहा कि विपरीत दिशा में, तो 77 और सड़सठ जोड़ेंगे 144, तो 144 ये किलोमीटर प्रति घंटा हुआ, किलोमीटर प्रति घंटा हुआ। तो अब बताओ ऊपर में तो 300 मीटर है और नीचा में रखोगे किलोमीटर प्रति घंटा तो कैसे कटेगा? 44 18 को 8 बार पढ़ने से होता है, 5 को 8 बार पढ़ो, पांच अठे चालीस, चालीस मीटर प्रति सेकेंड हुआ। आपको छोटका यूनिट में जाना है तो 5 के पहाड़ा और किलोमीटर प्रति घंटा में 18 के पहाड़ा। दोस्त मीटर से मीटर, जीरो से जीरो, चार का आधा दो, तीस का आधा पंद्रह, तो पंद्रह बट्टा दो यानी साढ़े सात सेकेंड। आपका आंसर ऑप्शन बी हो गया। बोलिए समझ में आया? सब लोग बताइए जल्दी से, सब लोगों को समझ में आया? सब लोगों को समझ में आया? चलो अगला सवाल।
देखो प्रश्न क्या कहता है, सवाल कहता है यदि एक रेलगाड़ी की गति तिरसठ किलोमीटर प्रति घंटा है और उसी दिशा में पैदल चलने वाले यात्री को तीन किलोमीटर प्रति घंटा है, उसी दिशा में एक यात्री जा रहा है जो तीन किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से, तो 500 मीटर लंबी रेलगाड़ी पैदल यात्री को पार करने में कितना सेकंड समय लेगा? अरे आदमी को पार करना है तो रेलगाड़ी को सिर्फ अपनी लंबाई पार करना होता है, आपको पता है ना। आदमी को, पोल को पार करते समय या पेड़ को पार करते समय उसे सिर्फ अपनी लंबाई पार करना होता है। यानी रेलगाड़ी को 500 मीटर ये दूरी तय करना होगा। डिस्टेंस ऊपर में हो गया, आपको पूछा गया है टाइम, तो टाइम ऊपर में लंबाई का संबंध, नीचे चाल का संबंध। तिरसठ में से तीन घटाओ, सेम डायरेक्शन में है, साठ लिखोगे। ये 60 किलोमीटर प्रति घंटा है तो मीटर प्रति सेकंड में ले जाने के लिए पांच बटा अठारह से गुना कर दो, मीटर प्रति सेकंड में हो गया, क्योंकि 18 के पहाड़ा में 60 नहीं आ रहा था, इसलिए हमने पांच बटा अठारह से गुना करके मीटर प्रति सेकंड में लेके आ गए। अब चलो देखो देखो देखो, जीरो से जीरो कट गया, छतरी अठारह कट गया, पांच से दस बार में कट गया, ये तीन जाकर गुना हो गया, दस तिहाई तीस, मीटर से मीटर कट गया, यानी तीस सेकेंड लगा। आपका आंसर ऑप्शन बी है। कोई भी बच्चा बना सकता है, देखो आप आराम से इस सवाल को कर पा रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगला सवाल देखो, सवाल कहता है कि दो शहर ए और बी 500 किलोमीटर की दूरी पर है। एक गाड़ी प्रातः आठ बजे ए से बी की ओर 70 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलती है और कहता है 10 बजे एक अन्य गाड़ी बी से 110 किलोमीटर प्रति घंटा के गति से ए की ओर चलती है। दोनों गाड़ी आपस में कब मिलेगी, मतलब कितने बजे मिलेगी, ये पूछा गया है सवाल में। बहुत अच्छा सवाल है, ऐसे सवाल एग्जाम में पूछे जाते हैं, ध्यान देना। दो शहर ए और बी 500 किलोमीटर की दूरी पर है, एक शहर ए है, दूसरा शहर बी है जो 500 किलोमीटर की दूरी पर है। इन दोनों के बीच 500 किलोमीटर का गैप है। एक गाड़ी प्रातः आठ बजे ए से बी की ओर 70 किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से चलती है। एक गाड़ी इधर से चलती है और ये आठ बजे ही निकल देती है और ये चलती है 70 किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से। एक गाड़ी इधर से चलती है 10 बजे और ये 10 बजे चलती है, लेकिन यह चलती है 110 किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से। जरा गौर करना, इधर वाली गाड़ी 10 बजे चलती है, इधर वाली गाड़ी 8 बजे चलती है, तो इधर वाली गाड़ी जब चलेगी तब तक इधर वाली गाड़ी अकेले चलेगी। अकेले चलेगी कै घंटा? दो घंटा। क्यों? आठ बजे चली, इधर वाली दस बजे खुलेगी, तो ये दो घंटा अकेले चलेगी। सत्तर के चाल से दो घंटा में सत्तर दूना 140 किलोमीटर दूरी तय कर देगी। यानी कि दस बजे, दस बजे तक उसने 140 किलोमीटर दूरी तय कर दिया। तो 500 में से ये सत्तर दूना 140 घटा दो, तो 500 में से 100 गया 440 घटाओ 360, यानी 360 किलोमीटर डिस्टेंस बचेगा। 10 बजे बाद लगा समय, तो 10 बजे से लगा समय कितना होगा पता है? अब चूँकि उनके पास बच गया है मात्र 360 किलोमीटर दूरी और 10 बजे ही भी खुल जाएगी, इधर वाली तो खुली हुई है, माने चली हुई है, तो 70 110 के चाल से ये 360 किलोमीटर की दूरी तय करेंगे, दोनों अपोजिट डायरेक्शन में ही चलेंगे। अब 10 बजे के बाद दोनों गाड़ी चलेगी, इस 70 के चाल 110 के चाल, यानी हो गया 180 के चाल, 180 किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से 10 बजे के बाद किलोमीटर किलोमीटर जीरो से जीरो अठारह दूना छत्तीस, यानी दो घंटा में वो दूरी तय हो जाएगा, मतलब दो घंटा में मिल जाएगा। कै बजे के बाद? 10 बजे के बाद, तो 10 आ दो बारह बजे, यानी 12 बजे में मिल जाएगी, दोनों गाड़ी मिल जाएगी। कितने बजे? 12 बजे, ऑप्शन सी। अब देखो ऐसे सवाल को बनाने के लिए इतना कुछ करने की जरूरत नहीं होती है, ये तो मैंने ऐसे ही बताया। अब ऐसे सवाल को कैसे बनाओगे? तो ऐसे सवाल को बनाने के लिए आपको क्या करना है, 500 किलोमीटर यही देखना होता है कि दोनों के बीच 500 किलोमीटर का गैप है। इस 70 के चाल से पहले चलेगी, दूसरा 10 बजे चलेगी, तो दो घंटा में 70 के चाल से 140 चल ली, तो सीधा 500 में से 140 को माइनस कर देंगे, बच गया 360। अब 360 किलोमीटर 10 बजे के बाद बचा हुआ है, 10 बज गया, 10 बजे के बाद दोनों चलेगी, तो दोनों अपोजिट डायरेक्शन में तो चाल जोड़ के, तो 70 110 होगा 180, तो 0 से 0 18 दूना 36, यानी दो घंटा लगेगा। तो 10 बजे के बाद दो घंटा यानी 12 बजे हमारा आंसर होगा मिलने का। आपको इतने काम करना होता है, ऐसे ही काम करना होता है। स्लो पढ़ाई है, सुबह में नहीं थी काजल क्या, इसीलिए बोल रही है सुबह में आ जाओ। एक बात बताओ, चौथा सवाल देखो जी, सब लोग को समझ में आ रहा है कि नहीं समझ में आ रहा है? टेलीग्राम पर पीडीएफ डाल चुके हैं, पहले ही पीडीएफ डाल दिए हैं, विपिन सर पीडीएफ टेलीग्राम पर, ठीक है, वहाँ से जाकर ले लीजिएगा। 120 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी 90 किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से चल रही है, 230 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को पार करने में कितना समय लेगी? अब बताओ 120 मीटर लंबी रेलगाड़ी है, 90 के चाल से चलती है, तो 220 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को कितना समय में पार करेगी? प्लेटफॉर्म को जब पार करेगी तो अपनी लंबाई के साथ साथ उस वस्तु के लंबाई के योग को पार करेगी। तो 200, 100, 350 यानी 350 मीटर दूरी तय करना पड़ेगा रेलगाड़ी को। चाल क्या है? 90। 90 को क्या बोलेंगे? 25 मीटर प्रति सेकंड। कैसे? क्योंकि 90 होता है 18 को 5 बार पढ़ने से, 5 को 5 बार पढ़ेंगे पचे 25, मीटर से मीटर, 5 से अगर इसको काटते हैं, 25 से काटिए, 25 से कम 25, 25 छह के डेढ़ सौ, सोलह, गलती काट दिया, चलो 25 पचे 25 हो गया जी। अब पांच सते पैंतीस, पांच से काट गया चौदह बार में, चौदह बार में आपका आंसर चौदह सेकेंड, ऑप्शन डी।
बहुत बढ़िया। अगला देखो, इस सवाल को देखो, कहता है समान लंबाई वाली विपरीत दिशा में चल रही दो रेलगाड़ी एक खंभे को क्रमशः 18 तथा 12 सेकंड में पार करती है। रेलगाड़ी एक दूसरे को पार करने में कितना समय लेगी? एक दूसरे को पार करने में कितना समय लेगी? रेलगाड़ी की चाल पता है? नहीं पता है। अब समान लंबाई कह दिया है तो मान लो कि पहली गाड़ी की लंबाई अगर x है तो दूसरी गाड़ी की भी लंबाई x होगा, पक्का। अब कहता है समान लंबाई वाली विपरीत दिशा में चल रही दो रेलगाड़ी एक खंभे को क्रमशः 18 और 12 सेकंड में पार करती है, तो पहली की चाल क्या हो जाएगा बताओ? पहली की चाल क्या हो जाएगा? पहली की चाल, दोनों की लंबाई x मान लिया क्योंकि दोनों की लंबाई समान बोला तो दोनों को x मान लिया। तो पहली की चाल, चाल बराबर होता है दूरी बट्टा समय। किसी भी खंभे को पार करेगा इसका मतलब सिर्फ वो अपनी लंबाई पार करता है, यानी x लंबाई को पार करता है पहला गाड़ी 18 सेकंड में, और दूसरा गाड़ी का चाल हो जाएगा x लंबाई को पार करता है कितना देर में? 12 सेकंड में। अब सवाल कहता है रेलगाड़ी एक दूसरे को पार करने में कितना समय लेगी? एक दूसरे का मतलब होता है अपोजिट डायरेक्शन, अगर दिशा न बोले तब। तो क्या करो, लंबाई को जोड़ो, तो लंबाई को जोड़ दोगे तो कितना हो जाएगा 2x। ऊपर में लंबाई का संबंध, नीचे चाल का संबंध, नीचे चाल का संबंध कितना हो जाएगा जी 18 12 का एलसीएम कितना 36, 18 दूना छत्तीस दो, बारह तीन छत्तीस तीन, यानी हो जाएगा दो तीन पांच एक्स। दोनों चाल जोड़ दिए तो पांच एक्स। अब बताइए ये एक्स एक्स कट गया, छत्तीस चल गया ऊपर, तो दो गुना छत्तीस बट्टा कितना पांच। तो अब समय यही लग जाएगा पार करने में कितना समय, तो छत्तीस दूना बहत्तर पांच, ये नीचे पांच है, बहत्तर दूना एक सौ चौवालीस, चौदह दशमलव चार सेकेंड ऑप्शन ए आपका आंसर हो गया, चौदह दशमलव चार सेकेंड ऑप्शन ए। मैंने दो कोर्स अलग अलग नंबर से परचेज कर लिया है तो बार बार लॉगिन करना पड़ता है मेरे कोर्स के, एक ही नंबर पर करवा दीजिए प्लीज। चलो तुम क्या करो कि व्हाट्सअप एक नंबर है तो वो दे देता हूं, टीम का नंबर, उस पर संपर्क करो, उनासी सत्तर पैंतीस सत्ताईस उनचालीस। कॉलिंग टीम को आप अपना ये समस्या बताओ, ठीक है। चलो ये बात आ गया समझ में सब लोगों को, बढ़िया से आया बात समझ में कि नहीं ये बताओ, आ गया ना समझ में? देखो समान लंबाई की गाड़ी है, विपरीत दिशा में चल रही रेलगाड़ी एक खंभे को क्रमशः 18 और 12 सेकंड में पार करती है। कभी भी खंभा को पार करती है इसका मतलब वो उतना दूरी चलती है जितना उसकी खुद की लंबाई होती है, और खुद की लंबाई हमने इसकी एक्स कर दिया था क्योंकि दोनों की लंबाई नहीं पता था, पर दोनों की लंबाई बराबर था। तो पहली गाड़ी की लंबाई हमने एक्स कर दिया, दूसरी गाड़ी की लंबाई एक्स हो गया। पहला का चाल हमने we one लिखा, चाल कैसे निकलेगा, पहली लंबाई को पार किया है एक अठारह सेकंड में, दूसरा गाड़ी का चाल वो खुद की लंबाई को ही बारह सेकंड में।
अब हमें पार करने में लगा समय जो होता है, पार करने में लगा समय, आपको फॉर्मूला पता है ना, पार करने में लगा समय क्या होता है? लंबाई का संबंध नीचे चाल का संबंध। लंबाई का संबंध हमेशा जोड़ के तो एक्स एक्स टू एक्स हो गया, नीचे चाल का संबंध अठारह बारह का एलसीएम हुआ छत्तीस, अठारह दूना छत्तीस टू एक्स, बारह तीन छत्तीस थ्री एक्स, तो दो एक तीन यानी तीन अदू पांच एक्स, एक्स से एक्स कट गया, छत्तीस ऊपर चल गया, छत्तीस दूना बहत्तर बटा पांच हुआ, बहत्तर दूना एक सौ चौवालीस दशमलव एक अंक बाद चौदह दशमलव चार सेकेंड ऑप्शन ए हो गया। बात है समझ में? फिर से बता दिया, बहुत सिंपल है जी। आगे देखो, सवाल क्या कहता है? सवाल कहता है कि एक चलती हुई रेलगाड़ी किसी प्लेटफॉर्म पर खड़े एक आदमी को 300 मीटर लंबे आदमी तथा 300 मीटर लंबे पुल को पार करने में क्रमशः 10 सेकेंड और 25 सेकेंड का समय लेती है, तो 200 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को पार करने में कितना समय लेगी? बहुत बढ़िया सवाल है जी, आ जाओ। हाँ, सवाल क्या कहता है? एक चलती हुई रेलगाड़ी किसी प्लेटफॉर्म पर खड़े एक आदमी तथा 300 मीटर लंबे पुल को पार करने में क्रमशः 10 सेकेंड और 25 सेकेंड लेता है। दिमाग लगाओ यहां से, 300 मीटर लंबे पुल को, पुल को पार करते समय क्या होगा पता है? जब कोई रेलगाड़ी पुल को पार करेगी तो पुल को पार करते टाइम उसको ऐसा होगा कि अपनी लंबाई के साथ साथ उस पुल के लंबाई के योग को पार किया होगा। तो ये जो 25 सेकेंड दिया है, ये 25 सेकेंड ऐसा है, 25 सेकेंड में यहां से यहां चली होगी पुल को पार करते टाइम, और 10 सेकेंड में कहता है एक आदमी को पार किया। कहता है ना रेलगाड़ी किसी प्लेटफॉर्म पर, प्लेटफॉर्म पर खड़े एक आदमी को 10 सेकेंड में, तो 10 सेकेंड में आदमी को पार करने का मतलब अपनी लंबाई 10 सेकेंड में, तो अपनी लंबाई 10 सेकेंड में, तो सिर्फ ये वाला जो है ये पुल, तो 10 पूरे 25 में से 10 घटा दो 15 सेकेंड, यानी 15 सेकेंड लगेगा पुल को पार करते समय। तो रेलगाड़ी की चाल पता चल गया, चाल बराबर दूरी बट्टा समय। पुल कितनी लंबी है जी? 300 मीटर, यानी 300 मीटर लंबी दूरी तय करने में उसको लगता है 15 सेकेंड। समझो जरा, 15 दूना 30 यानी कि 20 मीटर प्रति सेकेंड, 20 मीटर प्रति सेकेंड के चाल से रेलगाड़ी चल रही है। रेलगाड़ी की चाल निकल गया। आपसे कहता है कि 200 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को पार करने में वह कितना समय लेगी? 200 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को पार करने में कितना समय लेगी? एक बात बताओ, रेलगाड़ी की लंबाई पता है तुम्हें? हैं? रेल की लंबाई, तो रेल की लंबाई नहीं पता है, निकाल लो। इस चाल से चलता है तो खुद की लंबाई को 10 सेकंड में पार करता है ना, तो चाल गुना समय जो दूरी होगा वह दूरी जो होगा वो ट्रेन की लंबाई होगा, 10 सेकंड में तय की गई दूरी। तो 20 मीटर प्रति सेकंड के चाल से चलेगी और खुद की लंबाई को 10 सेकेंड में, तो यानी कि सेकेंड से सेकेंड कट गया, बीस दहाई दो सौ, तो 200 मीटर हुआ। तो 200 मीटर खुद की लंबाई और 200 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को पार करेगी, तो 200 व 200 कितना हुआ? 400, यानी 400 मीटर दूरी तय करवाना है और रेलगाड़ी की चाल है 20 मीटर प्रति सेकेंड, रेलगाड़ी की चाल है 20 मीटर प्रति सेकेंड। मीटर से मीटर कटा, जीरो से जीरो, 20 बार में आपका आंसर ऑप्शन सी हो गया, आपका आंसर ऑप्शन सी हो गया। बात आया समझ में? चलो तो मैथ की भाई यूपीएसआई वाले तुम्हें तो अर्थमेटिक में यही सब पूछता है, पढ़ो यहां से। हाँ, ऐप पर क्लास बीएसएससी का कल से स्टार्ट हो जाएगा धुरीना ऐप पर। चलो आगे ध्यान दो जी। अब ये सवाल को ना दोस्त ऐसे बनाना नहीं था, आप ऐसे बना लेते सिंपल तरीका। कैसे? ये आपको पता होना चाहिए कि जब कोई पुल को पार करेगी तो अपनी लंबाई के साथ साथ पुल की लंबाई के योग, लेकिन जब कोई व्यक्ति को पार करेगी इसका मतलब वो खुद की लंबाई पार करती है। तो सवाल का है एक चार, एक चलती हुई रेलगाड़ी किसी प्लेटफॉर्म पर खड़े एक आदमी को, एक आदमी तथा 300 मीटर लंबे पुल को 10 सेकेंड और 25 सेकेंड, तो आदमी को 10 सेकेंड में, पुल को 25 सेकेंड में, तो समझेंगे पुल को खाली नहीं, ये 25 सेकेंड में अपनी लंबाई के साथ पुल के लंबाई होगा। तो 10 में से 25 घटा देंगे तो 15, यानी 15 सेकेंड में पुल को, तो 15 से इसको भाग देंगे 20, यानी 20 मीटर प्रति सेकेंड हो गया चाल, तो चाल हो गया 20 मीटर प्रति सेकेंड। अब देखेंगे कि खुद की लंबाई तो 10 सेकेंड में पार किया, तो इस चाल से 10 सेकेंड में 20 दहाई 200 मीटर वो ट्रेन की लंबाई है, यानी ट्रेन की जो चाल है और ट्रेन की जो लंबाई है ये है। अब सवाल कहता है कि 200 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को कितना देर में पार करेगी, तो 200 मीटर लंबा प्लेटफॉर्म तो 200 खुद उसकी लंबाई, यानी कि 400 मीटर दूरी तय करवाना है और तय करेगा 20 मीटर प्रति सेकंड की चाल से। चाल तो यही है, मीटर से मीटर, जीरो से जीरो, दो से कटा 20 बार में। आप इतने काम करते और आपका आंसर तैयार हो जाता, बस इतना काम करना था। बात है समझ में? आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ता हूं और अगला सवाल की तरफ। देखिए सवाल क्या कहता है। कहता है कि एक रेलगाड़ी 50 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 14 सेकंड में पार करती है और प्लेटफॉर्म पर खड़े एक आदमी को 10 सेकंड में पार करती है, रेलगाड़ी की गति क्या है? एक बात बताओ, रेलगाड़ी 50 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को पार किया 14 सेकंड में, क्या ये सही बात बोला? नहीं। प्लेटफॉर्म को पार करते समय प्लेटफॉर्म के लंबाई के साथ साथ अपनी लंबाई को भी पार किया होगा 14 सेकंड में, यानी इसमें प्लेटफॉर्म और ट्रेन दोनों का टाइम होगा, और आदमी को 10 सेकंड में, यानी ट्रेन का खुद टाइम 10 सेकंड खुद को पार करने में, तो 14 में से 10 घटाओ 4, ये 4 चार सेकेंड जो लगा वो प्लेटफॉर्म को पार करने में लगेगा, यानी 50 मीटर चलने में, 50 मीटर दूरी तय करने में सिर्फ चार सेकेंड लगेगा। तो चाल पूछा है, निकाल लो, चाल बराबर ये दूरी बटा समय, चार का आधा दो, पचास का आधा पच्चीस, पच्चीस बटा दो मीटर प्रति सेकेंड, किलोमीटर प्रति घंटा में ले जाओ अठारह बटा पांच से गुना करके। चलो इसको हटा दिया। अब दो से नौ बार में, पांच से इसको काटे पांच बार में, नौ पचे पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा, ऑप्शन सी हुआ। आया समझ में? बोलिए जरा। बहुत फास्ट पढ़ा रहे हैं क्योंकि ये सुबह में हमने इसकी थ्योरी पढ़ाई थी जी, आपने नहीं समझा होगा इसलिए दिक्कत हुआ होगा। देखो हुआ क्या है, एक रेलगाड़ी 50 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 14 सेकंड में पार कर लेती है। एक रेलगाड़ी जो है ना 50 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 14 सेकंड में, तो रेलगाड़ी जब पार करेगी तो सीन कुछ ऐसा रहेगा, रहेगा कि ना? तो कहा 14 सेकंड में प्लेटफॉर्म को पार किया, मतलब इतने ना चला होगा, रेलगाड़ी को यहां से यहां तक चलना पड़ा होगा। बताए समझ में? आइए तो अब बताइए यहां से यहां तक 14 सेकेंड, और कहता है और प्लेटफॉर्म पर खड़े एक आदमी को 10 सेकेंड में, और आदमी कहीं भी खड़ा रहे, आदमी को 10 सेकेंड में, यानी यहां से यहां 10 सेकेंड में आदमी को, मतलब कि अपनी लंबाई को 10 सेकेंड में, यही बात समझना होता है। इधर 10 सेकेंड हुआ, पूरा 14 हुआ, तो इधर चार सेकेंड ना हुआ जी, चार सेकेंड ना, यानी यहां से यहां सिर्फ 4 सेकेंड में, यानी 50 मीटर दूरी 4 सेकेंड में। किलोमीटर प्रति घंटा में ले जाना है तो अठारह बटा पांच से गुना करिए, पांच दहाई पचास, चार का आधा दो, दस का आधा पांच, दो नमा अठारह, नौ पचे पैंतालीस, पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा ऑप्शन सी हुआ। ऐसे तो करना है, हैं भाई? ये हो गया, फास्ट नहीं पढ़ा रहा हूं। चलो इस सवाल को जल्दी से आप लोग बना के बताओ, इस सवाल को जल्दी से आप लोग बनाओ। सर आपके चैनल का नाम क्या है? भाई maths masti नाम है। रुलाएगा क्या अब? पांच मिलियन फॉलोअर हो गया तब भी कहते हो कि चैनल का नाम क्या है। ऐसे में कैसे काम चलेगा बताओ? जल्दी से इस सवाल को बना के कमेंट करिए जल्दी से। आ जाओ।
सवाल कहता है दो रेलगाड़ी की चाल छह अनुपात सात के अनुपात में है, यदि दूसरी रेलगाड़ी चार घंटे में तीन सौ चौसठ किलोमीटर चली हो तो पहली रेलगाड़ी की चाल। दो रेलगाड़ी जिनकी चाल छह अनुपात सात में है, पहली और दूसरी, इनके ए स्पीड का रेशियो है जी। अब कहता है चार घंटा में तीन सौ चौसठ किलोमीटर यदि दूसरी रेलगाड़ी, तो चार नौमा छत्तीस, चार एक कम चार, यानी कि इक्यानवे किलोमीटर प्रति घंटा चाल हो गया दूसरी का। तीन सौ चौसठ किलोमीटर अगर कोई रेलगाड़ी चार घंटे में चलती है तो चार नमा छत्तीस, चार एकम चार, इक्यानवे किलोमीटर प्रति घंटा चाल हुआ उसका। यानी दूसरी गाड़ी का चाल पता है और दूसरी गाड़ी का चाल पता है सात, दूसरी गाड़ी का चाल है इक्यानवे किलोमीटर प्रति घंटा, जबकि यहां दिया हुआ है सात, तो सात में तेरह से गुना करने पर हो जाएगा तेरह सत्ते इक्यानवे, तो इसका सात तेरह गुना कितना होगा, तेरह छह के अठहत्तर, एक सौ आठ किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगा जी। एक सौ आठ किलोमीटर पर, तेरह छह अठहत्तर न सीधे, तेरह छह के अठहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा, बारह नमा एक सौ आठ, तेरह छह के अठहत्तर, सही है, बहुत बढ़िया बना दिया आपने। इस सवाल को गौर करिए जरा। 240 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी किसी 3 किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से चल रहे लाइन के साथ साथ विपरीत दिशा में चलने वाले आदमी को 10 सेकंड में पार करती है, रेलगाड़ी की चाल क्या होगी? अब रेलगाड़ी की चाल पूछे गई है। देखो याद रखना, पार करने में लगा समय, पार करने में लगा समय आपको बताया मैंने, पार करने में लगा समय क्या होता है? तो पार करने में लगा समय होता है D one plus D two, दोनों वस्तु के लंबाई का योग और नीचे चाल का। तो इसमें क्या है, विपरीत दिशा में चलने वाले आदमी, तो विपरीत दिशा में तो दोनों के चाल क्या होगा, जुड़ जाएगा, जुड़ जाएगा ना। तो ऊपर में लंबाई का योग और नीचे में चाल का योग, लंबाई का योग तो हमेशा रहता है और चाल का योग इसलिए करेंगे क्योंकि अपोजिट डायरेक्शन में है जी। तो अब एक बात बताओ, तो 240 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी है तो लंबाई का योग 240 मीटर होगा। आदमी के लंबाई जीरो होता है, आदमी के लंबाई क्या होता है, जीरो, आदमी के लंबाई जीरो, पेड़ की लंबाई जीरो, पोल की लंबाई जीरो, क्योंकि इनकी लंबाई ट्रेन की लंबाई के तुलना में नगण्य है, न के बराबर है जी। अब चलो तो 240, अब चाल का क्या करोगे, तो चाल का ऐसा करो, चाल का ऐसा करो, तीन किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से चल रहा है, तीन किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से चल रहा है, और ट्रेन की चाल नहीं पता है तो ट्रेन की चाल को भी मान लो। अच्छा ये ज़ीरो को हटा दे तो कोई दिक्कत आपको? कोई दिक्कत नहीं। ट्रेन की चाल भी। और तीन किलोमीटर प्रति घंटा को पाँच बटा अठारह से गुना करके मीटर प्रति सेकेंड में लाइए। कहिएगा क्यों लाए? क्योंकि ये मीटर में है, समय सेकेंड में है, ये मीटर प्रति सेकेंड में रहना चाहिए। तीन छह के अठारह, पाँच बटा छह। अब ये आदमी का चाल पाँच बटा छह मीटर प्रति सेकेंड हुआ। अब क्या हुआ देखो, ऊपर में लंबाई का योग, नीचे में चाल का योग, तो दूरी बट्टा चाल, ये लंबाई यानी दूरी, दूरी बट्टा चाल समय, और समय लगा है, समय जो निकालना है वो समय दिया हुआ है दस सेकेंड। अब ये ज़ीरो से ज़ीरो सीधा कट गया, इधर आ गया भी प्लस पांच बट्टा छ बराबर चौबीस, तो उधर जाके घटा दो, यानी घटा दोगे तो भी बराबर क्या हो जाएगा जी, चौबीस, चौबीस उधर चल गया माइनस पांच बटा छ, तो पांच बटा छ यानी ये आपको मीटर प्रति सेकंड में आएगा। चौबीस छह के कितना हो जाएगा, छह छह के चौबीस के चार आ छह दूना बारह आ दो चौदह, छह छह के चौबीस के चार हासिल दो, छह दूना बारह दो चौदह, एक सौ चौवालीस में से पांच चला जाएगा, एक सौ चौवालीस में से पांच चला जाएगा तो एक सौ कितना उनचालीस बट्टा छः, आ किलोमीटर प्रति घंटा में ले जाना है तो अठारह बट्टा पांच से गुना छतरी अठारह, अब ऊपर हो गया नौ तिया सत्ताईस के सात हासिल दो, और तेरह तिया उनचालीस आ दो इकतालीस बट्टा पांच, इसको भाग लगा दीजिए, तेरह पॉइंट तिरासी पॉइंट चार किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगा, ऑप्शन सी। बस यही हो गया। ये भी जो है ट्रेन की चाल है, नीचे चाल का संबंध लिखिएगा ना तो ये ट्रेन का चाल हो गया और ये आदमी का चाल हो गया जी। चाल का संबंध लिखिएगा ना नीचे। अब देखिए सवाल कहता है एक समय दो रेलगाड़ी में से एक ए से बी के लिए तथा दूसरा बी से ए के लिए रवाना होती है। यदि वे परस्पर मिलने के बाद बी तथा ए पर क्रमशः चार घंटा और नौ घंटा में पहुंचती है तो रेलगाड़ी की चाल का अनुपात क्या है। देखिए कभी भी दो रेलगाड़ी चले, एक रेलगाड़ी मान लो एक ही समय दो रेलगाड़ी में से एक ए से बी के लिए, एक ए से बी के लिए और एक बी से ए के लिए, एक इधर से चलेगी एक इधर से चलेगी, कहीं पर मिली तो मिलने के बाद ऐसा कहेगा कि हो सकता है वापस इतना देर में चल जाए, ये भी अपने वापस इतना देर में, या मिलने के बाद ये इधर ही पहुंच जाए और ये इधर ही पहुंच जाए। तो मिलने के बाद जब वो कहीं पहुंच रहा है, आपको एक फॉर्मूला याद रखना है, जब दोनों गाड़ी मिलके जहां जाना है वहां निकल लिया, we one बट्टा we to बराबर रूट अंडर टी टू बट्टा टी वन। ऐसे ये टाइम स्पीड डिस्टेंस में हम सब कुछ पढ़ा रखे हैं, ये पढ़ा रखे हैं। तो आइए जरा ध्यान दीजिएगा, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, V1 बट्टा V2 अब बराबर रूट अंडर टी टू बट्टा टी वन। टी टू यानी दूसरा टाइम लिखना है नौ घंटा, पहला टाइम चार घंटा। ये हो गया तीन अनुपात दो यानी तीन अनुपात तीन बट्टा दो यानी तीन अनुपात दो, ऑप्शन बी हो गया। चलिए अगला सवाल बनाइए। अगला सवाल, ये फॉर्मूला याद रखना, इस सवाल को जल्दी से बनाओ। आइए जरा ध्यान दीजिएगा, एक ग्यारह नंबर सवाल कहता है कि रेलगाड़ी 800 मीटर और 400 मीटर लंबे दो पुल को क्रमशः 100 सेकेंड और 60 सेकेंड में पार कर जाती है। रेलगाड़ी की लंबाई क्या है? रेलगाड़ी की लंबाई बताना है जी, रेलगाड़ी की लंबाई। बिहार पुलिस का एग्जाम क्या हो, कब होगा? ये बिहार पुलिस का एग्जाम मैं कैसे बता सकता हूं? आ जाओ, हमको लेना होता तो आज शाम में तुमसे हम एग्जाम ले लेते। एक रेलगाड़ी 800 मीटर और 400 मीटर लंबे दो पुल को क्रमशः 100 सेकेंड और 60 सेकेंड में पार कर जाती है। रेलगाड़ी की लंबाई पूछा है, रेलगाड़ी की लंबाई पूछा है। एक बात बताओ, यहां पर एक रेलगाड़ी 800 मीटर और 400 मीटर लंबे दो पुल को क्रमशः 100 सेकेंड और 60 सेकेंड में पार करती है। दो पुल को पार करती है ना, तो पार करने में क्या होता है? लंबाई का योग। दो पुल को पार किया होगा, ट्रेन की लंबाई मान लेते हैं पहले एक्स, तो पहला 800 मीटर लंबे पुल को पार किया, उस समय क्या होगा, इन दोनों को जोड़ के दूरी इस लंबाई को 100 सेकेंड में, तो दूरी बट्टा चाल समय हुआ। फिर उसी गाड़ी को दूरी बट्टा समय चाल हो गया, उस गाड़ी का चाल हो गया। फिर वही रेलगाड़ी 400 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को, 400 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म और अपनी लंबाई एक्स, फिर 400 मीटर लंबे पुल है सॉरी, तो दोनों के लंबाई के योग को पार किया, फिर अगला बार 60 सेकेंड में। बात समझे नहीं समझे? जब भी रेलगाड़ी किसी पुल को या प्लेटफॉर्म को पार करती है तो अपनी लंबाई के साथ साथ उस वस्तु के लंबाई के योग को पार करती है। तो अपनी लंबाई वस्तु के लंबाई 100 सेकंड में पार हुआ तो रेलगाड़ी की चाल, अपनी लंबाई 400 मीटर लंबाई 60 सेकंड में पार हुआ तो देखो दूरी बट्टा समय चाल, दूरी बट्टा समय चाल, एक ही गाड़ी है तो चाल तो उसका समान है। अब आ जाओ, अब जीरो से जीरो काट दिए, छह का आधा तीन तो दस का आधा पांच कर दिए, क्रॉस गुना थ्री एक्स प्लस आठ थ्री चौबीस सौ।
बराबर फाइव एक्स, अब प्लस कितना हो गया? चार पचे बीस, यानी दो हज़ार। पाँच एक्स तीन एक्स में से घट गया तो दो एक्स, और चौबीस सौ में से दो हज़ार घट गया तो चार सौ, है ना? दो से काट दिया दो सौ बार में, यानी x का मान दो सौ हो गया, यानी वो रेलगाड़ी 200 मीटर लंबी है। आपका आंसर ऑप्शन सी हो गया, आपका आंसर ऑप्शन सी। आया समझ में? बहुत बढ़िया, पक्का। चलो आगे बढ़ूं, आगे बढ़िए। और आज शाम में रीजनिंग का जबरदस्त सात बजे क्लास लेके आ रहा हूं जी। बिहार एसएससी वाले, SSC GD वाले तैयार रहे। 90 किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से जा रही 250 मीटर लंबी ट्रेन प्लेटफॉर्म पर खड़े हुए एक व्यक्ति को कितने समय में पार कर जाएगी? मैंने रूटीन बना दिया है आप लोगों के क्लास का, आपको नहीं पता होगा, जो नए विद्यार्थी वो जान लीजिए। रीजनिंग दो दिन पढ़ाऊंगा, 100 क्वेश्चन दो दिन में, शनिवार प्लस रविवार, रविवार। ये जो क्लास चलेगी ये स्पेशल रीजनिंग की होगी जी, यूट्यूब पर फ्री है रीजनिंग, शनिवार और रविवार शाम सात बजे। अभी तो मैं जुर्माना में पढ़ा रहा हूं एक बजे, क्यों? सुबह क्लास में डिस्टर्ब हो गया था इसलिए। शाम सात बजे शनिवार और रविवार, सिर्फ शनिवार एंड रविवार कह दो, शनिवार एंड रविवार चलेगा शाम सात बजे। बाकी आपका जो मैथ्स है ना, ये मैथ्स, मैथ्स की क्लास डेली और प्रतिदिन ये क्लास चलेगी, यानी प्रतिदिन समझ लो, प्रतिदिन सुबह में, सुबह में आठ बजे। पता है सब लोगों को ये बात? सुबह में आठ बजे। मैथ को ऐसे ही पढ़ाऊंगा, पहले बेसिक बताऊंगा, फिर उसके क्वेश्चन करवा दूंगा चैप्टर वाइज। रीजनिंग में पूरा मिसलेनियस क्वेश्चन करवाऊंगा। धुरीना ऐप पर क्लास सोमवार से चलेगी जी, चलो यानी कल से। तो ये सबको याद है, टाइम आ जाओ। इस सवाल को बना दिया। 90 किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से जा रही 250 मीटर लंबी ट्रेन प्लेटफॉर्म पर खड़े हुए एक व्यक्ति को कितने समय में पार करेगी? अरे वो आदमी कहीं भी खड़ा रहे, क्या दिक्कत है? आदमी को ना पार करना है जी। तो आदमी को पार करने के लिए सिर्फ उसे अपनी लंबाई पार करना होता है, यानी कि 250 मीटर दूरी उसको तय करना होगा जब वो आदमी को पार करेगा। 90 के चाल को हम बोल सकते हैं 25 मीटर प्रति सेकेंड, बोल सकते हैं कि नहीं? 90 18 को कितना बार पढ़ने से होता है? पांच बार। तो पांच को पांच बार पढ़िए, 25 मीटर प्रति सेकेंड, मीटर मीटर कट गया, 10 सेकेंड, 10 सेकेंड आपका आंसर ऑप्शन बी हो गया जी। पक्का? आगे बढ़ूं, अगला सवाल देखो। अगला सवाल क्या कहता है? तेरह नंबर सवाल को जल्दी से बनाओ, आप लोग ट्राई करो जल्दी।
जल्दी से ट्राई कीजिए, जल्दी बता।
माइक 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 मैंने ऑफ कर दिया था, माइक ऑफ कर दिया था यार, मैं पानी पीने लगा था तो माइक ऑफ कर दिया था। अब आ गया आवाज, चलो यहां समझो, माइक ऑफ कर दिया था मैंने। चौवन किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से जा रही 240 मीटर लंबी ट्रेन इंजन से 120 मीटर आगे एक व्यक्ति को 9 किलोमीटर प्रति घंटा के गति से उसी दिशा में दौड़ा जा रहा है जिस दिशा में ट्रेन जा रही है। कितने समय में ट्रेन उस व्यक्ति को पार कर लेगी? तो उस व्यक्ति को पार कर लेगी, तो व्यक्ति को पार करने के लिए ट्रेन को सिर्फ अपनी लंबाई पार करना होता है। तो व्यक्ति को पार करने के लिए ट्रेन को सिर्फ अपनी लंबाई पार करना होता है, लेकिन यहां पर आदमी जो है उस ट्रेन से 120 मीटर आगे भी है, तो 120 मीटर आगे है तो कोई ट्रेन मान लो आदमी का पीछा करेगी, आदमी यहां पर है और ये ट्रेन जब इसको पीछा करेगी तो ट्रेन की लंबाई तो हमको पता है, ट्रेन की लंबाई कितना है जी 240 मीटर, तो ट्रेन की लंबाई है जी 240 मीटर, तो 240 मीटर ट्रेन की लंबाई, ये दूरी तो तय करना ही होगा। साथ में वो आदमी 120 मीटर आगे है, तो इस आदमी को पकड़ने के लिए इतना दूरी तय करना पड़ेगा, तो इतना दूरी तय करना पड़ेगा, यानी कि 240 है 120, 360, 360 मीटर दूरी तय करना पड़ेगा। ठीक है, 360 मीटर दूरी तय करना पड़ेगा। और किस चाल से? तो चौवन का चाल है और नौ का चाल है, समान दिशा में चाल घटता है, आपको पता है। चौवन में से नौ घटा दीजिए 45, तो 45 किलोमीटर प्रति घंटा हो गया, ये मीटर में है, तो इसको पांच बटा अठारह से गुना करके मीटर प्रति सेकेंड में लेके आ जाइए। आ गए। चलिए पांच से नौ से काटिए, पांच बार में नौ दूना अठारह, पांच से इसको काट दीजिए, ये तो मीटर मीटर गया, पांच सत्ते पैंतीस, पांच दूना दस, दो चल गया ऊपर, बहत्तर दूना एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस बट्टा पांच सेकेंड बचा, इसका मतलब हुआ अट्ठाईस पूर्णांक चार बट्टा पांच सेकेंड आपका आंसर। बिल्कुल प्लेलिस्ट तो बन गया है, प्लेलिस्ट बन गया है जी आपका। अब देखो चौदह में 120 किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से जा रही ट्रेन ए इसी की दिशा में समांतर पटरी पर जा रही ट्रेन बी को दो मिनट में पार कर जाती है। यदि ट्रेन की लंबाई क्रमशः 100 मीटर और 200 मीटर है तो ट्रेन बी की चाल क्या होगी? सवाल क्या कहा जानते हैं? 120 किलोमीटर प्रति घंटा के गति चाल से जा रही ट्रेन ए इसी की दिशा में समांतर पटरी पर जा रही ट्रेन बी को दो मिनट में पार कर जाती है। यानी ट्रेन ए दो मिनट में पार कर जाती है बी को, एक ही दिशा में जा रही है।
और इन ट्रेन की लंबाई क्रमशः 100 और 200 मीटर है, तो ट्रेन बी की चाल क्या होगी? ट्रेन बी की चाल, एक बात बताओ, एक बात बताओ, पार करने में लगा समय क्या बताए थे हम आपको? पार करने में लगा समय क्या बताए हैं? ऊपर में लंबाई का संबंध D1 plus D two, यही ना है, लंबाई का संबंध, नीचे चाल का संबंध। तो चाल का संबंध इस बार क्या होगा? एक ही दिशा में जा रहा है तो चाल घटेगा, तो एक का चाल है 120 और आगे वाली ट्रेन जा रही है मान लेते उसके चाल को x। लेकिन ध्यान देना सवाल को बनाते समय, चूंकि ऊपर में लंबाई का संबंध लिखोगे तो लंबाई हमेशा जोड़ के, तो 100 या 200, 300, 300 मीटर हुआ। अब देखो तो 120 नहीं लिख सकते आप, ये किलोमीटर प्रति घंटा में है, तो नीचा तो आप चाल का संबंध लिखिएगा ही, यानी चाल घटेगा सेम डायरेक्शन में। अब क्या करोगे, तो 120 किलोमीटर प्रति घंटा को पांच बटा अठारह से गुना करके पहले मीटर प्रति सेकंड में चेंज करो, छह से छतरी अठारह, बीस छह के बीस से बीस पच्चीस सौ, एक सौ बटा तीन, यानी एक सौ बटा तीन एक का चाल हुआ, दूसरे का चाल यानी ट्रेन बी का चाल हम एक्स से मान लेते हैं, तो एक ही दिशा में जा रहा है तो चाल घटेगा। अब क्या हुआ पता है ये, अब क्या निकल के आया पता है ये, ये निकल के आया कि लंबाई और नीचे चाल, तो समय हो गया, ऊपर लंबाई का संबंध नीचे चाल का संबंध, अपोजिट डायरेक्शन हो या सेम डायरेक्शन हो, लंबाई तो हमेशा जुड़ता है, सेम डायरेक्शन है इसलिए चाल घटा, तो ए का चाल इतना है, बी का चाल इतना है, तो हो गया काम खत्म। अब सुनो, तो ये समय निकल गया, क्योंकि समय बराबर दूरी बट्टा चाल, ये दूरी बट्टा चाल हो गया, और समय कितना दिया हुआ है 10 सेकेंड, तो 10 सेकेंड इधर लिख दे बराबर में, या बराबर में उधर 10 सेकेंड लिख दे, क्या दिक्कत है, सॉरी 10 सेकेंड नहीं है, 2 मिनट में पार किया, तो 2 मिनट को क्या बोलोगे, 120 सेकेंड बोलोगे। अब हुआ सही। अब 0 से 0 काट सकते हैं, छह दूना बारह तो छह पचे तीस, अब क्रॉस गुना तो माइनस में टू एक्स और दो से गुना तो कितना हो जाएगा जी, ये हो जाएगा दो से, तो आप ऐसे कह सकते हो सीधा दो तीन छह सौ या दो सौ बट्टा तीन प्लस में, अब बराबर ये हो जाएगा आपका कितना पांच। अब इसको उधर भेज दीजिए, अब इधर भेज दीजिएगा तो ये माइनस टू एक्स रहने दीजिए, इसको भेजिएगा तो जाके घटेगा, तो घटेगा तो पांच तीन पंद्रह, दो सौ में से पंद्रह गया तो एक सौ पचासी एक सौ पचासी बट्टा कितना हो जाएगा? माइनस में तीन, क्योंकि पाँच तीन पंद्रह घटेगा, ये माइनस से माइनस काट दीजिए, एक्स का मान बट्टा में आ जाएगा, यानी एक सौ पचासी बट्टा छः हो जाएगा। अब इसको अगर आपको ले जाना है किलोमीटर प्रति घंटा में तो पाँच बट्टा अठारह से गुना कर दीजिए, ये मीटर प्रति सेकेंड हो गया, सॉरी किलोमीटर प्रति घंटा हो गया, ये हो गया आपका किलोमीटर प्रति घंटा। अब छह से छतरी अठारह, अब पाँच से काट दिए, पाँच तिहाई पंद्रह, पाँच सत्ते पैंतीस, सतिया इक्कीस, तीन तिहाई नौ और दो ग्यारह, एक सौ ग्यारह किलोमीटर प्रति घंटा आपका आंसर। सर जी लैंग्वेज समझ में नहीं आता है। अब आपको लैंग्वेज समझ में नहीं आता है काहे जी? काहे कि आपने क्लास नहीं करा शुरू से। हाँ, इस सवाल में कोनो बड़ा बात नहीं था। जैसे ही पार करने की बात कहे तो हमेशा याद रखना, एक ही बात याद रखना, पार करने में लगा समय। हाँ, पार करने में लगा समय, पार करने में लगा समय फार्मूला है, यानी पार करने में लगा जो समय निकालते हैं इसका फार्मूला है ऊपर में लंबाई का संबंध, तो D one plus D two हमेशा दोनों के लंबाई जोड़ के, नीचे चाल का संबंध, चाल का संबंध। लेकिन एक ही बात ध्यान तो रखना होता है, चाल का संबंध कब और लंबाई का संबंध कब है। चलिए, तो आपको पता है तो ऊपर झट से हम क्या करते, पार करने में लगा समय दो मिनट, तो 120 मिनट यहां लिखेंगे, दोनों के लंबाई का योग एक सौ दो सौ तीन सौ, नीचे में चाल का संबंध, चाल 120 को पहले चेंज करेंगे क्योंकि ये सब मीटर में है, तो इसको मीटर प्रति सेकंड में पाँच बट्टा अठारह, छतरी अठारह, छः से बीस बार में बीस पच्चीस सौ, एक सौ बट्टा पाँच, एक सौ बट्टा तीन और एक का चाल एक्स, दोनों अपोजिट डायरेक्शन में अगर रहता तो जोड़ते, सेम डायरेक्शन में घटा देते। अभी काटा पीटी करिए, बस इसी को तो हल करना था। 111 किलोमीटर प्रति घंटा आपका आंसर आया। अब देखिए अगला सवाल देखिए, सेम है या क्या है ये देखिए जरा एक बार पढ़ के। प्लेटफॉर्म पर खड़े हुए एक व्यक्ति ने अनुभव किया कि एक ट्रेन से उसे पांच सेकंड में पार किया, एक ट्रेन ने उसे पांच सेकंड में पार किया। इस ट्रेन के विपरीत दिशा में जाने वाली ट्रेन ने उसे चार सेकंड में पार किया। यदि दोनों ट्रेन की लंबाई बराबर है तो एक दूसरे को पार करने में कितना समय लेगी। देखिए बहुत अच्छा सवाल है, सवाल को समझो। प्लेटफॉर्म पर खड़ा हुआ एक व्यक्ति ने अनुभव किया, एक व्यक्ति कहीं प्लेटफॉर्म पर खड़ा है और उस व्यक्ति ने अनुभव किया कि एक ट्रेन उसे पांच सेकंड में पार करती है, कोई ट्रेन उसको पांच सेकंड में पार करती है, यानी वो ट्रेन खुद की लंबाई को पांच सेकंड में पार कर रही है, वो खुद की लंबाई को पांच सेकंड में पार कर रही है।
तथा इस ट्रेन के विपरीत दिशा में जाने वाली ट्रेन ने उसे चार सेकंड में पार किया। तो एक ट्रेन तो इधर जा रही थी, एक ट्रेन इधर जा रही है और यह ट्रेन इस व्यक्ति को पार कर लिया, इस व्यक्ति को पार कर लिया कितना देर में? चार सेकंड में। यानी ये खुद की लंबाई को चार सेकंड में पार कर रही है। यही बात है। और सवाल ये कहता है, यदि दोनों ट्रेन की लंबाई बराबर हो तो एक दूसरे को पार करने में कितना समय लेगा? देखो, किसी व्यक्ति को ट्रेन पार कर रही है, इसका मतलब वो खुद की लंबाई को पार कर रही है। और दोनों की लंबाई बोल दिया है ना बराबर, एक दूसरे को पार करने में कितना समय लेगा, दोनों ट्रेन की लंबाई बराबर है। तो मान लिया जाए कि पहली ट्रेन की लंबाई x, तो दूसरी ट्रेन की लंबाई भी x, ये मैंने मान लिया जी लंबाई, ये मैंने क्या मान लिया, लंबाई। अब बताओ तो पहली ट्रेन की चाल क्या हो जाएगी? इस लंबाई को पार किया है कितना देर में, पांच सेकंड में, दूरी बट्टा समय चाल। तो दूसरी ट्रेन की चाल क्या हो जाएगी? तो इसकी लंबाई, ये खुद की लंबाई को पार किया है चार सेकंड में। अब दोनों एक दूसरे को पार करने में कितना समय लेगी? जब दिशा न बोले, सीधा एक दूसरे कहे तो विपरीत समझना। विपरीत दिशा में लंबाई तो हमेशा जोड़ के ही लिखा जाता है, चाहे सेम डायरेक्शन ट्रेन जाए या अपोजिट डायरेक्शन। पार करने में लगा समय, ऊपर लंबाई का संबंध, नीचे चाल का संबंध। चार पांच का एलसीएम बीस, चार पचे बीस, पांच एक्स, पांच चौके बीस, चार एक्स, पांच चार नौ एक्स हुआ। एक्स से एक्स कटा, अब बीस ऊपर गया, बीस दूना चालीस, चालीस बटा नौ सेकेंड, चालीस बटा नौ सेकेंड, चार पूर्णांक पांच बटा चार पूर्णांक चार बटा नौ सेकेंड। लो, आपका आंसर ऑप्शन ए तैयार है जी। बस यही तो बात है, और क्या बात है। इतना आसान तरीका है, इतना जबरदस्त तरीका है। देखो बहुत सारी चीजें इसमें है जो थियोरिकल आपको दिमाग में चलते रहना चाहिए। हम्म, आ जाओ आगे बढ़िए। इस सवाल को देखो, अगर तुम सच में एग्जाम क्लियर करना चाहते हो तो पढ़ना तो पड़ेगा मेरे भाई। कहता है लाइक नहीं करते हो ना तुम लोग, हम्म बताओ। Telegram Bipin sir PDF, Telegram search करो टेलीग्राम पर बिपिन सर पीडीएफ। चौवन किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से गतिमान रेलगाड़ी ए दो सौ अंठानवे मीटर लंबे एक प्लेटफॉर्म को 30 सेकंड में पार करती है। बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से गतिमान रेलगाड़ी बी रेलगाड़ी ए को समान दिशा में छियासठ सेकंड में पार करती है। रेलगाड़ी बी की लंबाई रेलगाड़ी ए की लंबाई से लगभग कितना प्रतिशत अधिक है? लगभग कितना प्रतिशत अधिक है? देखो सवाल क्या कहता है। चौवन के चाल से चलती गतिमान रेलगाड़ी ए दो सौ अंठानवे मीटर लंबे एक प्लेटफॉर्म को 30 सेकंड में पार करती है।
अब बताइए तो जब ये प्लेटफॉर्म को पार किया तो क्या उसकी लंबाई निकाल सकते हो? हाँ निकाल सकते हो। रेलगाड़ी ए की लंबाई और दो मीटर इस दूरी को तय किया गया होगा। रेलगाड़ी ए की लंबाई ए मान लिया। जब किसी प्लेटफॉर्म को पार करेगा तो प्लेटफॉर्म के लंबाई के साथ साथ वो खुद की लंबाई को भी पार करेगा। दो प्लस खुद की लंबाई, ठीक है। चौवन के चाल से गया है, पार कर लिया है तीस सेकेंड में। तो चौवन के चाल अठारह तिहाई चौवन तो पांच तिहाई पंद्रह, यानी पंद्रह मीटर प्रति सेकेंड। तो ऊपर लंबाई है यानी दूरी, दूरी बट्टा चाल होता है समय, और समय लगा है तीस सेकेंड, खत्म। पंद्रह तिहाई पैंतालीस, ए का मान निकाल लो, चार सौ पचास में से घटा दो दो सौ अंठानबे, क्या दिक्कत है? तो ए की जो मान हो गई ट्रेन ए की लंबाई, दस में से आठ गया दो, चौदह में से नौ गया पांच, ये बच गया आपका तीन में से दो गया एक, एक सौ बावन मीटर है जी ट्रेन ए की लंबाई। अब ट्रेन बी की लंबाई कितनी होगी, अब यहां से निकालो। कहता है बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से गतिमान रेलगाड़ी बी रेलगाड़ी ए को समान दिशा में छियासठ सेकेंड में पार करती है, समान दिशा में छियासठ सेकेंड में पार करती है। अब जब एक रेलगाड़ी दूसरे रेलगाड़ी को पार कर रही है, इस पे क्या होगा? दोनों के लंबाई को योग को ही पार किया जाएगा। पहली रेलगाड़ी एक सौ बावन मीटर है, तो एक सौ बावन मीटर की तो रेलगाड़ी ए है, बी की लंबाई नहीं पता है, इन दोनों के लंबाई के योग को पार किया जाएगा। और दोनों समान दिशा में बहत्तर में से चौवन घटा दो, अठारह तिहाई चौवन, अठारह चौके बहत्तर, यानी अठारह बचेगा। इन दोनों का अंतर अठारह बचेगा जी। तो अठारह यहां किलोमीटर प्रति घंटा न लिख के पांच बट्टा अठारह से गुना करके मीटर प्रति सेकंड में, यानी अठारह किलोमीटर प्रति घंटा को पांच मीटर प्रति सेकंड कह सकते हो। और दोनों ट्रेन एक दूसरे को पार किया छियासठ सेकेंड में। आ जाओ, तो छह छत्तीस, सॉरी छह पचे तीस, छह पचे तीस, तीन सौ तीस में से एक सौ बावन घट जाएगा। बी का मान क्या हो जाएगा? छह पचे तीस, छह पचे तीस और तीन तैतीस, तीन सौ तीस में से एक सौ बावन घटा दो, कितना आ जाएगा? दस में से दो गया तो आठ, अब बचा बारह में से पांच गया तो सात, ये बचा दो में से एक गया एक, एक सौ अठहत्तर मीटर हुआ ट्रेन बी की लंबाई। तो भैया ट्रेन बी की लंबाई ट्रेन ए से कितना अधिक है, कितना प्रतिशत अधिक है? तो एक सौ बावन से एक सौ अठहत्तर कितना ज्यादा होता है? आठ में से दो गया छह, सात में से दो पांच गया दो, बात खत्म, छब्बीस मीटर अधिक है। किससे? एक सौ बावन से। अब प्रतिशत में ले जाना है तो सौ प्रतिशत से गुना, ये आ जाएगा सत्रह प्रतिशत लगभग, ऑप्शन सी आपका आंसर।
प्लेलिस्ट बन जाएगा बिपिन यादव, मेरा भी नाम बुरा रहा है तू तब से लगातार एक ही बात कह रहा है, प्लेलिस्ट बना हुआ है, जाके चेक करो। आ जाओ अगला सवाल। सवाल देखो, इसमें मात्र 22 से 23 सवाल है। अगर तुमने 22-23 सवाल बना लिए फिर एक भी सवाल तुम्हारा नहीं छूटने वाला है जी, पक्का। हाँ, एक रेलगाड़ी अपनी लंबाई से दुगने लंबाई प्लेटफॉर्म को बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से 45 सेकंड में पार करती है। वह रेलगाड़ी 400 मीटर लंबी दूसरी रेलगाड़ी को, जो कि चौवन किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से विपरीत दिशा में गतिमान है, को मिलने के पश्चात कितने समय में पार करेगी? सवाल देखो क्या कहता है। एक रेलगाड़ी अपने लंबाई से दुगने लंबाई वाले प्लेटफॉर्म को बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से 45 सेकंड में पार करती है। जब प्लेटफॉर्म को पार की, प्लेटफॉर्म को पार की तो अपनी लंबाई के साथ साथ प्लेटफॉर्म के लंबाई को पार की होगी। तो एक रेलगाड़ी अपनी लंबाई से दुगने लंबे प्लेटफॉर्म, सोचो ट्रेन वन, इसमें दो ट्रेन की चर्चा है। ट्रेन वन की लंबाई अगर एक्स होगा, ट्रेन एक एन एक की लंबाई एक्स होगा, तो प्लेटफॉर्म की लंबाई दुगना है यानी टू एक्स। तो पार करता है बहत्तर के चाल से 45 सेकंड में। जब कोई प्लेटफॉर्म को ट्रेन पार करती है तो क्या होता है, अपनी लंबाई के साथ साथ उस वस्तु के लंबाई के योग को, तो अपनी लंबाई x और टू एक्स प्लेटफॉर्म तो हो गया थ्री एक्स। इस लंबाई को पार करता है बहत्तर के चाल से यानी 20 मीटर प्रति सेकंड के चाल से, तो 45 सेकेंड में पार कर लेता है। तीन से काटा पंद्रह बार में, पंद्रह दूना तीस, एक्स का मान हुआ पंद्रह दूना तीस यानी 300 मीटर, यानी वह ट्रेन 300 मीटर लंबी है। यहां निकालो प्लेटफॉर्म तो 600 मीटर लंबी हो जाएगी। बात आया समझ में, कोई दिक्कत नहीं है। अब सवाल कहता है वह रेलगाड़ी 400 मीटर लंबी दूसरी रेलगाड़ी को जो चौवन किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से विपरीत दिशा में गतिमान है को कितने समय में पार कर जाएगी? विपरीत दिशा में गाड़ी एक दूसरे को पार करेगी, विपरीत दिशा हो या समान दिशा हो, लंबाई हमेशा जुड़ेगा और विपरीत दिशा में चाल जुड़ जाता है। तो अब देखो 300 मीटर ये खुद है पहली ट्रेन, 400 मीटर अब दूसर की ट्रेन, तो 700 मीटर दूरी तय किया जाएगा और 700 मीटर दूरी तय किया जाएगा अपोजिट डायरेक्शन में कितना देर में पार कर देगा। तो पहला का चाल आपको बहत्तर, पहला का चाल है कितना बहत्तर, दूसरा का चाल चौवन, तो बहत्तर अठारह चौके बहत्तर, अरे भाई चार आदू छह, सात पांच बारह, या इसको बहत्तर बीस और चौवन को क्या बोलते हैं? अठारह तीन चौवन, पांच तीन पंद्रह, बीस आ पंद्रह हो गया पैंतीस मीटर प्रति सेकेंड, यानी पैंतीस मीटर प्रति सेकेंड के चाल से तो दूरी तय करना है, 700 मीटर दूरी तय करना है क्रॉसिंग करते समय। लो हो गया मीटर से मीटर, पैंतीस दूना सत्तर, मात्र 20 सेकेंड लगेगा। हमारा आंसर ऑप्शन सी हो गया। देखो ऐसे सवाल आप चुटकियों में बना सकते हो, पर दोस्त जैसा मैंने पीछे पढ़ाया, सुबह में क्लास कराया था थ्योरी का, अगर तुमने नहीं किया है तो तुम्हारे माथे के ऊपर से चल जाएगा और तुम भटकते रहोगे इधर से उधर, है ना। हम सलाह पंचायत से हैं, मैथ्स भाई नीरज कुमार। चलो जी, सलाह पंचायत से एक और मैथ्स तो हुआ कम से कम। आ जाओ भाई, सवाल देखो। कोई रेलगाड़ी किसी औसत चाल से तिरसठ किलोमीटर दूरी तक चलती है और तब अपनी प्रारंभिक चाल से 6 किलोमीटर प्रति घंटा अधिक की औसत चाल से बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा की दूरी तय करती है। यदि उसे पूरी यात्रा संपन्न करने में तीन घंटा लगता है तो रेलगाड़ी की प्रारंभिक चाल घंटा में क्या है? रेलगाड़ी की प्रारंभिक चाल घंटा में क्या है? सवाल क्या कहा जरा समझो। सवाल कहता है कोई रेलगाड़ी किसी औसत चाल से तिरसठ किलोमीटर की दूरी चलती है, ठीक बात, और तब अपनी प्रारंभिक चाल से 6 किलोमीटर प्रति घंटा अधिक औसत चाल से बहत्तर किलोमीटर की दूरी तय करती है। 6 किलोमीटर प्रति घंटा अधिक चाल से बहत्तर किलोमीटर की दूरी तय करती है। यदि उसे पूरी यात्रा में संपन्न करने में तीन घंटा समय लगा है, तिरसठ किलोमीटर दूरी को कुछ चाल से वो रेलगाड़ी चलती है। मान लो कि वो तिरसठ किलोमीटर दूरी एक्स के चाल से चलती है, लेकिन अगला लेकिन और तब अपनी प्रारंभिक चाल से 6 किलोमीटर प्रति घंटा अधिक के औसत चाल से बहत्तर किलोमीटर की दूरी तय करती है। अब वो रेलगाड़ी बहत्तर किलोमीटर की दूरी तय करती है इस प्रारंभिक चाल के छह ज्यादा चाल से। बताओ दूरी बट्टा चाल समय, दूरी बट्टा चाल समय, और पूरा समय उसको लगा है तीन घंटा। पूरा समय कितना देर लगा है? पूरा समय बोला है कि तीन घंटा, इस यात्रा में टोटल तीन घंटा है। अब देखो, या तो तुम इसका एलसीएम लोगे, तो एलसीएम लोगे तो x into x plus six, तो फिर क्या होगा, ये x x गुना होगा तो नीचे x square होगा। अभी गुणनखंड विधि से हो जाएगा हार्ड। ऐसे सवाल को बनाओ बाई ऑप्शन, तो ऑप्शन से बनाओगे 24 रखोगे, कोई तालमेल नहीं बन रहा है, तीन लाना है यहां पर, 33 रखते हैं, 33 रखेंगे तो मान लो तीन से कटा ग्यारह बार में और तीन, तीन से कटा यहां पर इक्कीस तिहाई तिरसठ, लेकिन 33 रखेंगे तैतीस छह उनचालीस, यहां दिक्कत है। आप अगर कोई दूसरा संख्या रखो बयालीस, तो बयालीस अगर यहां रखते हैं एक्स के जगह बयालीस, चूंकि जो पूछा है प्रारंभिक चाल, प्रारंभिक के चाल एक्स है तो बयालीस, तो छह से इक्कीस दूना बयालीस, इक्कीस तिहाई तिरसठ। आपने एक्स के जगह बयालीस रखा तो ये पूरा हो गया बयालीस छह अड़तालीस। अब चौबीस दूना अड़तालीस, चौबीस तिहाई बहत्तर, बताओ तीन बट्टा दो, तीन बट्टा दो क्या हुआ, छह बट्टा दो यानी तीन, यानी डेढ़ आ डेढ़ तीन घंटा हो गया कि नहीं। ऑप्शन सी आपका आंसर है। ऐसे सवाल जब x इंटू एक्स प्लस छह या कुछ हो जाए जो एक्स स्क्वायर दे रहा है, ऐसे सवाल को नीचे ऑप्शन से लेके बना देना। बात है समझ में? आइए जरा गौर करिए, इस सवाल को देखो। सवाल कहता है एक मालगाड़ी दिल्ली से मुंबई के लिए 40 किलोमीटर प्रति घंटा के औसत चाल से रवाना होती है। उसके दो घंटे पश्चात एक एक्सप्रेस गाड़ी दिल्ली से मुंबई के लिए पहले रवाना हुई। मालगाड़ी के समांतर पथ पर 60 किलोमीटर प्रति घंटा के औसत चाल से रवाना होती है। दिल्ली से कितनी दूर पर एक्सप्रेस गाड़ी मालगाड़ी से मिलेगी? कहता है एक मालगाड़ी दिल्ली से मुंबई के लिए 40 किलोमीटर प्रति घंटा के औसत चाल से रवाना होती है। ठीक है, कहां? दिल्ली से मुंबई के लिए। एक रेलगाड़ी चली दिल्ली से मुंबई, जरा गौर करना यहां पे, एक रेलगाड़ी दिल्ली से चली मुंबई के लिए, लेकिन 40 किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से, ये 40 किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से चली है। एक दूसरी रेलगाड़ी, कहता है एक गाड़ी दिल्ली से मुंबई के लिए पहले रवाना हुई मालगाड़ी के समांतर पथ पर 60 किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से। एक दूसरी रेलगाड़ी उसके दो घंटा बाद, अच्छा दो घंटा बाद चलती है, लेकिन ये 60 किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से। दूसरी रेलगाड़ी 60 किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से चलती है, लेकिन दो घंटा के बाद, सुनो दो घंटा बाद चलती है। एक बात बताओ, तब सवाल कहता है कि बताइए दिल्ली से कितना दूर पर दोनों मिल जाएगी। अरे दिल्ली से कितना दूर पर मिलेगी? मिलेगी तो तब जब पहली गाड़ी को दूसरी गाड़ी जाकर पकड़ लेगी। तो दूसरी गाड़ी को पकड़ने में लगा समय, आपको याद है टाइम स्पीड डिस्टेंस पढ़ाए थे। देखो यहां पकड़ने में लगा समय, पकड़ने में लगा समय, इस बात को जानने के लिए आपको यह जानना होगा कि दूसरी गाड़ी के खुलने तक यानी चलने तक पहली गाड़ी कितना दूर आगे है। आप सोचो दो घंटा बाद चलेगी ये, तो 40 के चाल से दो घंटा में 80 किलोमीटर वो आगे है, पक्का 80 किलोमीटर आगे है। इसी को आप भाग लगा दो, एक ही दिशा में जाएगी तो चाल घटाओ, 60 में से 40 घटाओ 20, यानी 20 किलोमीटर प्रति घंटा जो एक्स्ट्रा चाल है उसी से इसको पकड़ा जाएगा। यानी किलोमीटर किलोमीटर 20 चौके 80, चार घंटा लगेगा इसको पकड़ने में। तो चार घंटा में पकड़ेगा, पकड़ेगा कौन जी? जो दूसरी गाड़ी गई है वो पकड़ेगी। तो दूसरी गई है 60 के चाल से, तो 60 किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से चार घंटा में छह चक्के चौबीस, दो सौ चालीस किलोमीटर दूरी तय हो गया।
240 किलोमीटर दूर जाकर, दिल्ली से 240 किलोमीटर दूर जाकर पकड़ा जाएगी, यानी दोनों गाड़ी मिल जाएगी। बात है समझ में? यही बात है और कोई बात नहीं है। ऐसे सवाल को बनाने के लिए बहुत सिंपल तरीका है, आप ऐसे ही बनाओगे, बहुत आसान। आ जाओ। सवाल कहता है एक ट्रेन की गति एक चलती कार के संबंध में 70 किलोमीटर प्रति घंटा अधिक है। एक ट्रेन की गति एक चलती कार के संबंध में 70 किलोमीटर प्रति घंटा अधिक है। अच्छी बात। कार तेज से जाती है, तेजी से जाती है और पहले की गति से 10 परसेंट अधिक गति के साथ बढ़ना शुरू करती है। अच्छी बात है। दोनों अब तीन घंटे के लिए यात्रा करते हैं और ट्रेन 750 किलोमीटर की कुल दूरी तय करती है, तो कार की दूरी तय, कार कितनी दूरी तय करती है? एक बात बताओ, 750 किलोमीटर की दूरी ट्रेन तय करती है तो ट्रेन की चाल कितनी हो जाएगी? ट्रेन की चाल हो जाएगी दूरी बटा समय। 750 किलोमीटर की दूरी को तीन घंटा में तय करती है, इतना किलोमीटर दूरी इतना घंटा में, पच्चीस तिहाई पचहत्तर, यानी ट्रेन जो है 250 किलोमीटर 250 किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से चल रही है ट्रेन। कहा कि 750 किलोमीटर दूरी तय की है और तीन घंटा लगाई है, तो ट्रेन की चाल 250 किलोमीटर प्रति घंटा है। अब सवाल यह समझो क्या कहता है, एक ट्रेन की गति, एक ट्रेन की गति एक चलती कार के संबंध में 70 किलोमीटर प्रति घंटा अधिक है, 70 किलोमीटर प्रति घंटा अधिक है, तो कार की चाल कितनी है वर्तमान में? कार की चाल, कार की प्रारंभिक चाल देखो, प्रारंभिक चाल क्यों लिख रहा हूं, क्योंकि उसने चाल बाद में बढ़ाया है। प्रारंभिक चाल हम ये कह सकते हैं 250 में से 70 घटा दो, जीरो में से जीरो, पंद्रह में से सात गया आठ, एक सौ अस्सी, यानी कार चल रही है 180 किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से। ये कार की चाल निकल गया। लेकिन सवाल कहा, कार तेजी से जाती है और पहले की गति से 10 परसेंट तक अधिक गति के साथ बढ़ना शुरू करती है, तो दोनों अब तीन घंटा के लिए यात्रा करती है। लास्ट में कार कितनी दूरी तय किया है? कार की नई चाल देखो, कार की, कार की नई चाल कितनी हो जाएगी बताओ तो? ये तो कार की पुरानी चाल है, तो 180 जो था उसमें 10 परसेंट वृद्धि कर देगा तो 110 परसेंट हो गया, प्रतिशत से दो जीरो कटा, आठ एक आठ एक नौ, एक सौ अंठानवे किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से चलेगा। तो एक सौ अंठानवे किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से चलेगा, तीन घंटा में कितना दूरी तय करेगा? तीन घंटा दोनों चला है, आठ तिरी चौबीस, लास्ट में चार वाला पांच सौ चौरानवे किलोमीटर चलेगा, पांच सौ चौरानवे किलोमीटर चलेगा। ये हो गया आपका सवाल का जवाब।
दस परसेंट अधिक गति से चलेगा तो वो पांच सौ चौरानवे किलोमीटर चलेगा जी, पांच सौ चौरानवे किलोमीटर। बात है समझ में? देखो आगे देखो, सवाल है, इसके बाद एक और सवाल ऐसा ही होगा। कहता है एक ट्रेन जयपुर से सुबह 10 बजे चलकर 11 बजे सीकर पहुंचती है, दूसरी ट्रेन बी से सीकर से सुबह 10 बजे चलकर साढ़े ग्यारह बजे जयपुर पहुंचती है, दोनों ट्रेन कितने बजे एक दूसरे से मिलेगी? सुनो, कहता है एक ट्रेन जयपुर से सुबह 10 बजे चलकर 11 बजे सीकर पहुंचती है, एक ट्रेन जयपुर से चलती है और सीकर पहुंचती है, चलती है 10 बजे, पहुंचती है 11 बजे, ये चलती है 10 बजे, 10 बजे और पहुंच जाती है यहां पे 11 बजे। बहुत बढ़िया बात। एक दूसरी ट्रेन क्या करती है, इधर से चलती है सीकर से और ये 10 बजे चलती है, ये 10 बजे चलती है, लेकिन यहां पहुंचती है ये ग्यारह तीस में, ग्यारह तीस बजे। ऐसा सवाल देख लो, इस टाइप का सवाल ना अच्छा सवाल है, इसको टाइप को एक बार दिमाग में बैठाओ। इस सवाल में दूरी नहीं दिया, चाल नहीं दिया, खाली पहुंचने का समय दिया, सिर्फ पहुंचने का समय कि यह 10 बजे चलती है, 11 बजे पहुंचती है, एक घंटा में पहुंची। इधर वाली गाड़ी, इधर वाली सीकर से जो चली वो 10 बजे चली, साढ़े ग्यारह बजे पहुंची। ऐसे सवाल को बनाने के लिए सिंपल सा तरीका लगाओ। हाँ सुनो, इसको क्या करना है, अब कौन ममता के चक्कर में पड़ल है रे पगला सब, हैं? अमन यादव, यादव का नाम हंसवा रहा है तू, हैं? सुनो तो यहां देखो, आपने ऐसे में जब दोनों का केवल समय दिया हुआ है, दूरी को भिन्न में वन मान लो कि टोटल दूरी वन है, इसको मान लो, इसको मान लिया गया टोटल दूरी वन माना भिन्न में, तो 10 बजे चलती है 11 बजे पहुंचती है, तो इधर वाली गाड़ी का चाल क्या हो जाएगा, 10 बजे चली 11 बजे पहुंची, यानी वन दूरी को एक घंटा में तय किया, यानी इसका चाल हो गया वन किलोमीटर प्रति घंटा, ऐसे ही समझो। दूसरा का चाल भी टू लिखेंगे, ये वन दूरी को डेढ़ घंटा में तय करता है, यानी तीन बटा दो, दस बजे चला साढ़े ग्यारह बजे पहुंचा, ये दो ऊपर चला गया, यानी दो बटा तीन किलोमीटर प्रति घंटा इसके चाल को कहिए। अब देखो, चूंकि दूरी तो समान होगा ना दोनों के लिए, दूरी वन किलोमीटर मान लिए, दूरी समान मान लिए, तो दूरी वन किलोमीटर मान लिया, कोई दिक्कत नहीं, एक किलोमीटर प्रति घंटा, दो बट्टा तीन किलोमीटर प्रति घंटा।
अब देखो, दोनों एक ही बार चलेगी तो एक किलोमीटर दूरी को जैसे ही तय कर लेगी तो दोनों आपस में मिल जाएगी। एक किलोमीटर दूरी को तय करेगी, ये भी दस बजे चलती है, ये भी दस बजे चलती है, तो दोनों एक दूसरे के तरफ जैसे ही चलेगी, चलते चलते मिलेगी तो दूरी तय हो जाएगा। तो एक किलोमीटर दूरी को कितना देर में तय कर लेगी, इसको इसको जोड़ लो, तीन कम तीन दो पांच बट्टा तीन, यानी जोड़ दोगे तो पांच बट्टा तीन किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से एक किलोमीटर दूरी को तय करना है। यही तो बात हुआ। तीन ऊपर चल गया, देखो तीन बट्टा पांच घंटा लगेगा। अगर मिनट में चेंज करना चाहते हो तो साठ से गुना कर दो, पांच से बारह बार में बारह तिहाई छत्तीस मिनट लगेगा जी। छत्तीस मिनट में दोनों एक दूसरे से मिल जाएगा। छत्तीस मिनट यानी कि दस बज के छत्तीस मिनट पर मिल जाएगा, दस बज के छत्तीस मिनट पर मिल जाएगा। आपका आंसर हो गया ऑप्शन बी। दोस्त अगर दोनों ट्रेन एक ही टाइम चले, पूरा सवाल ऐसी रहे, ये दस बजे चला, ये भी दस बजे चला, तो इस सवाल को बनाने का और आसान तरीका है। सुनो, ये दस बजे चला, ग्यारह बजे पहुंचा तो एक घंटा में पहुंचा पहला ट्रेन। दूसरा ट्रेन दस बजे चली, ग्यारह बजे पहुंची, डेढ़ घंटा में पहुंची, डेढ़ घंटा में पहुंची। तो फॉर्मूला याद है आपको, जब दो व्यक्ति मिलके काम करता है तो कितने दिन में, ए बी बटा ए प्लस बी दिन। एक फॉर्मूला याद था, टाइम एंड वर्क में पढ़ाए थे, उस पे भी रगड़ दो, एक गुना ये डेढ़ और नीचा जोड़ दो दोनों को, एक का डेढ़ कितना अढ़ाई। चलो अभी घंटा में है तो घंटा में निकल गया, दशमलव से दशमलव काट दो, मिनट में ले जाना है साठ से गुना कर दो, पांच से पचे पच्चीस, पांच तीन पंद्रह, पांच से काट दिया बारह बार में, बारह तिहाई छत्तीस मिनट लगेगा मिलने में, छत्तीस मिनट में वो दूरी तय हो जाएगा। यानी दस बजे से छत्तीस मिनट लग, दस बजे दोनों खुला था, छत्तीस मिनट लगेगा, यानी दस बजकर छत्तीस मिनट पर दोनों मिलकर इस दूरी को तय कर लेगा। बात आ रहा है समझ में? आ रहा है समझ में? एक हजार छियालीस बच्चा को मैं देख रहा हूं, आधा घंटा से हिला नहीं है जी। एक बात है, हैं? छोड़िए छोड़िए, एग्जाम में टाइम है, आए हाँ तो ठीक है, घूमो घूमो। चलो आगे देखो, इस सवाल को आप ऐसे भी बना सकते थे। तो एक सवाल ये है, अब जैसे ही मैंने कहा कि दस सौ छियालीस में से भागा नहीं कोई, एक लास्ट सवाल है, भाग गया, नौ को भाग गया। सुनो इस सवाल देखो, कहता है कि एक ट्रेन छह बजे जयपुर से चलकर दस बजे दिल्ली पहुंच जाती है और दूसरी ट्रेन प्रातः आठ बजे दिल्ली से चलकर जयपुर साढ़े ग्यारह बजे पहुंच जाती है। किस समय ट्रेन एक दूसरे से मिलेगी? किस समय ट्रेन एक दूसरे से मिलेगी? देखो ऐसे सवाल में आपको क्या करना है, पूरा दूरी वन मान लेना है, वन किलोमीटर ले लो, क्योंकि दूरी तो है ही नहीं, सबसे छोटा मान लिए वन किलोमीटर दूरी। ये वन किलोमीटर दूरी को जाता है, छह बजे जाता है, दस बजे पहुंचता है, तो छह बजे से दस बजे पहुंचा तो चार घंटा में, यानी पहला का चाल हो गया जी एक किलोमीटर दूरी तय करने में चार घंटा, तो एक बट्टा चार किलोमीटर प्रति घंटा। और दूसरा का चाल क्या हो गया, एक किलोमीटर दूरी तय करेगा कितना देर में, आठ बजे चला इधर से आएगा साढ़े ग्यारह बजे, तो साढ़े तीन घंटा, साढ़े तीन मतलब सात बट्टा दो, दो ऊपर चला गया, यानी दो बट्टा सात किलोमीटर प्रति घंटा। इस सवाल को ध्यान देना, दोनों गाड़ी एक ही बार नहीं चली, इधर वाली छह बजे चलती है और उधर वाली आठ बजे चलती है। इधर से जो गाड़ी चलती है वो आठ बजे चलती है, इधर से आठ बजे या इधर से छह बजे, छह बजे चलती है, दस बजे पहुंचती है, वो आठ बजे चलती है, साढ़े ग्यारह में पहुंचती है। तो देखो उधर वाली जब चलेगी आठ बजे, आठ बजे से तो दोनों चलेगी, लेकिन इधर वाली पहले छह बजे से जो चलती है आठ बजे तक, यानी दो घंटा अकेले चलेगी, तो दो घंटा में कितना दूरी तय कर लेगी, एक बट्टा चार किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से दो घंटा में वन बाई टू किलोमीटर दूरी तय कर देगी। तो वन बाई टू किलोमीटर, तो वन किलोमीटर है उसमें से वन बाई टू तय हो गया, तो वन बाई टू बचा, शेष वन बाई टू किलोमीटर बचा। ये जो शेष बचा, चूंकि एक किलोमीटर में से आधा किलोमीटर तो तय करिए दिया आठ बजे तक, आठ बजे से लगा समय देखो, आठ बजे से दोनों चल देगा, आठ बजे से लगा समय, आठ बजे से लगा समय क्या होगा, तो एक बट्टा दो किलोमीटर दूरी तय करना है और दोनों मिलके चलेगा, एक का चाल एक बट्टा चार, एक का चाल दो बट्टा सात, तो चार बट्टा सात, चार और सात का एलसीएम चार सते अट्ठाईस, सात चौके अट्ठाईस या आठ, चार सते अट्ठाईस सात, आठ सात पंद्रह, दोनों चाल को जोड़ दिए हम, इसको और इसको जोड़ दिए, अब क्या होगा, तो वन बाई टू और ऊपर चल जाएगा अट्ठाईस बट्टा पंद्रह, दो से काट दिया इसको, चौदह दूना अट्ठाईस, चौदह बटा पंद्रह घंटा हुआ जी, चूंकि सबको आपने किलोमीटर प्रति घंटा और किलोमीटर में ही लिखा था। अब इसको अगर मिनट में ले जाए तो साठ से गुना पंद्रह चौके साठ, चौदह चौके छप्पन मिनट लगेगा। दस बजे के बाद छप्पन मिनट, दस बजे के बाद छप्पन मिनट, सॉरी आठ बजे के बाद, आठ बजे के बाद छप्पन मिनट, यानी आठ, आठ बजकर छप्पन मिनट पर, आठ बजकर छप्पन मिनट पर दोनों ट्रेन आपस में मिल जाएगी। बात आया समझ में? है? चलिए अब चलिए जरा ध्यान दीजिएगा। और एक बात बताओ, ये बात सब समझ में आया आपको? टाइम स्पीड डिस्टेंस का मैंने दो वीडियो पढ़ा रखा है, सुनो। टाइम स्पीड, अगर तुम चाहते हो कि भैया देखो मैं चाहता तो मैंने आपको बताया कि मैं सुबह में ऑफलाइन ही बैचेस लेता, आपको फ्री पढ़ाने की हमें जरूरत नहीं था। हमने 10 लाख रुपए पर निश्चित है कि लात मारी है, तो टाइम स्पीड डिस्टेंस की दो क्लास हो गई है, जाके देख लो, दो वीडियो हो गई है, आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा दो वीडियो टाइम स्पीड डिस्टेंस का, बिहार एसएससी और SSC GD के लिए। उसके बाद ट्रेन का दो वीडियो हो गया जी, ट्रेन का भी दो वीडियो हो गया, हो गया कि ना दो वीडियो। एवरेज का एक वीडियो में खत्म किया है, एवरेज का बहुत शानदार तरीके से एक वीडियो में खत्म कर दिया, ऐसे खत्म किया है। तो इतना टॉपिक अभी। अच्छा रेशियो, रेशियो का, रेशियो का भी एक वीडियो में खत्म है, एक वीडियो में। तो इतने मैंने पढ़ा दिए हैं अभी आपके इस कोर्स में, तो आप जाकर इस कोर्स को कर लीजिए। इतना आपने देख लिया तो बताओ, टाइम स्पीड डिस्टेंस बड़ा सा टॉपिक था, ये हो गया। आज आपका ट्रेन भी कर लिया मैंने, एवरेज बड़ा था इसको करा दिया है, रेशियो था करा दिया है, शायद एलिगेशन भी करा दिया है, मिश्रण, उसको देख लेना। अब जो बचा है हम सिंपल इंटरेस्ट लेकर आएंगे, ठीक है। अब पहले करवाएंगे हम सिंपल इंटरेस्ट कल सुबह में आठ बजे सिंपल इंटरेस्ट, और फिर पढ़ा देंगे अगला दिन कंपाउंड इंटरेस्ट। और जो बच्चा सिंपल इंटरेस्ट का क्लास नहीं करेगा उसको कंपाउंड इंटरेस्ट समझ में नहीं आएगा, इसलिए सिंपल इंटरेस्ट के क्लास में आना है, जो कल आठ बजे आपको एक बार केवल आपको बैठना है, क्लास तो हम खत्म करा देंगे, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। सिंपल इंटरेस्ट में चाहे आप कितनों कमजोर विद्यार्थी हैं, आपके दिमाग में अच्छे से घुसेगा, बस आठ बजे से रहिएगा, शुरू से रहिएगा। हाँ, एगो प्रवीण यादव पूछ रहा है, प्रिया रेगुलर क्लास करती हो? प्रिया से नंबर दिलवा दें, फोन करके उससे पूछते रहना, उसको पढ़ाओ प्रिया को। प्रिया नहीं पढ़ेगी तो फिर कैसे तुम कहोगी, कहोगे ओ प्रिया प्रिया क्यों भुला दिया, बेवफा या बेरहम क्या कहूं तुझे सनम। तो तुम्हारा यही हाल होगा, प्रिया का याद कर रहे हो। इसके बाद हम पढ़ेंगे कंपाउंड इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट आ जाओ। तो कल सुबह आठ बजे आप लोग रहेंगे लाइव, आएंगे क्लास में और मजे से। और आज शाम में सात बजे रीजनिंग चलेगा पचास प्रश्न का, शाम के सात बजे रीजनिंग। रीजनिंग दुइये दिन पढ़ना है, दो दिन में ही पढ़ोगे और दो दिन में कंप्लीट करा देंगे। शाम के सात बजे, याद रहेगा ना? शाम के कितने बजे? सात बजे। शाम सात बजे कॉपी पेन लेके तैयार हो जाना। शाम सात बजे रीजनिंग।
तुम लोगों के लिए देखो सारी सुविधाएँ कर दी है। अब इसके बाद मुझे नहीं कहना कि सर आप भूल गए, अब हमको नहीं पढ़ा रहे हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। Thank you, love you, शाम में मिलो।